Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. DRDO recruitment notification release हो गया है 2020 का CEPTAM recruitment notification. DRDO CEPTAM recruitment notification, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। टोटल वैकेंसी 1901 है। ऑल इंडिया के लिए ये वैकेंसी है। ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होते हैं। एंड जो फीमेल कैंडिडेट रहेंगी, S C S T category के जो कैंडिडेट हैं, मेल हो या फीमेल हो, और फीमेल कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हो, आपके लिए एप्लीकेशन फ़ीस भी माफ़ है, कोई भी फीस आपको पे नहीं करनी होगी। सो, इसके लिए क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, क्योंकि दो डिफरेंट पोस्ट के लिए भर्ती है, दो अलग अलग पदों पर भर्ती की जा रही है, दोनों के लिए क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, एज क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है दोनों पोस्ट के लिए, एग्जामिनेशन सेंटर, सैलरी, सारे जो भी इसके पॉइंट्स हैं, बेसिक पॉइंट्स हैं, मैं आपके इस वीडियो में क्लियर करूंगी। सो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड अभी इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट पर नहीं आया है, बहुत ही जल्द आपको इसकी ऑफिशियल साइट पर देखने को मिलेगा। विद इन वन वीक आपको इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट पर देखने को मिल जाएगा। ओके, सो चलिए हम इसके जो भी पॉइंट्स हैं, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, टोटल वैकेंसीज को हमने देख लिया, पोस्ट वाइज इसमें टोटल कितनी वैकेंसीज हैं, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज आई हुई हैं। सो चलिए देख लेते हैं। टोटल वैकेंसी इसमें उन्नीस सौ एक है, नाइनटीन हंड्रेड वन। अगर पोस्ट की बात करें तो सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की है एक हज़ार पचहत्तर वैकेंसी, टेक्नीशियन ए के लिए है आठ सौ छब्बीस वैकेंसी। दोनों की ओवरऑल उन्नीस सौ, दोनों को अगर हम देखें तो टोटल उन्नीस सौ एक पदों पर भर्ती की जानी है। ये दो पोस्ट हैं। अब इन पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो हम आगे देखेंगे, लेकिन उसके पहले हम देख लेते हैं इसमें आपको अप्लाई कैसे करना होगा। तो देखिए, डीआरडीओ की ऑफिशियल साइट से आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। DRDO CEPTAM की recruitment notification है सेप्टम टेन, एंड इसमें आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे डीआरडीओ की ऑफिशियल साइट से ही। सो चलिए इसमें हम डेट देख लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में है जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं ऑनलाइन वो है तीन सितंबर से, तीन सितंबर दो हज़ार बाईस से लेकर के तेईस सितंबर दो हज़ार बाईस, यानी third September to twenty third September तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। सो, जैसा कि ऑनलाइन एप्लीकेशन तीन सितंबर से स्टार्ट है तो इसका नोटिफिकेशन भी आपको ऑफिशियल साइट पर बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं तो अपडेट रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा या फिर इसकी ऑफिशियल साइट पर भी अपडेट रह सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो एज इसमें मिनिमम एटीन ईयर रखी गई है, क्योंकि इसमें जो दोनों पोस्ट है दोनों के लिए क्वालिफिकेशन डिफरेंट है, उसमें से एक पोस्ट जो रहेगी उसके लिए टेंथ पास कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं।
मिनिमम एज 18 ईयर है, मैक्सिमम 28 ईयर है। ये जनरल कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली जो भी रिलैक्सेशन दिया जाता है रिजर्व कैटेगरीज को वो आपको यहाँ पर मिलेगा। मीन्स थ्री ईयर से लेकर के ten year, fifteen year according to category आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसके बाद क्वालिफिकेशन देखेंगे तो एस टी यानी सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट जो रहेगी, इसके लिए बैचलर डिग्री अगर आपने साइंस सब्जेक्ट से की हुई है तो आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। अगर आपने बैचलर डिग्री नहीं ली है साइंस में, आपने डिप्लोमा किया हुआ है इंजीनियरिंग में, देन आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड जो पोस्ट है वो टीए की है, टेक्नीशियन ए की, जिसमें tenth and ITI holders eligible रहेंगे। टेंथ के साथ में आपका आईटीआई होना चाहिए, आपने जो अप्रेंटिसशिप किया हुआ हो वो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। डिफरेंट ट्रेड्स के लिए ये वैकेंसी है। डिसिप्लिन में अगर हम बैचलर डिग्री में तो इसमें आप agriculture, botany, chemistry, zoology, computer science, civil engineering, information sorry instrumentation, बहुत से अलग अलग डिसिप्लिन्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आई हुई है। जैसे ही इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट पर आता है मैं फिर से एक वीडियो अपलोड करूंगी जिसमें आपको सारे डिसिप्लिन्स, ट्रेड्स के बारे में बताऊंगी। अगर हम वही आईटीआई ट्रेड्स की बात करें तो इसमें fitter, welder, painter, machinist, turner and draughtsman, automobile, COPA, carpenter, बहुत से uh, जो ट्रेड्स हैं सभी लगभग बहुत ज़्यादा, क्योंकि 826 वैकेंसीज हैं tenth pass candidate ITI holders के लिए, एक हज़ार पचहत्तर हैं डिसिप्लिन में। तो इसमें बहुत से अलग अलग डिसिप्लिन हैं, ट्रेड्स हैं। डिटेल नोटिफिकेशन आने पर मैं आपको सारे ट्रेड्स एंड डिसिप्लिन के बारे में बताऊंगी। सो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर। तो एस टी ए जो पोस्ट है सीनियर टेक्नीशियन असिस्टेंट की, इसमें tier first and tier second होगा। टीयर फर्स्ट में आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, टीयर सेकंड आपका फाइनल सिलेक्शन रहेगा, ये सीबीटी बेस्ड होगा। एंड टीए के लिए भी टीयर फर्स्ट और सेकंड यानी दोनों ही स्टेजेस में दोनों का सिलेक्शन प्रोसीजर है। टीए के लिए सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके बाद आपका सेकंड होगा ट्रेड टेस्ट। तो जिस भी ट्रेड से आपने किया हुआ है आईटीआई उसके लिए आप एलिजिबल रहेंगे। सैलरी सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए लेवल सिक्स से सैलरी रहेगी, पैंतीस हज़ार चार सौ स्टार्टिंग सैलरी है ये। टीए पोस्ट के लिए लेवल टू से सैलरी रहेगी, उन्नीस हज़ार नौ सौ स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। Application fees unreserved and OBC male candidate के लिए हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फीस है। एससी एसटी कैंडिडेट चाहे मेल हो या फीमेल एंड सभी फीमेल कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हो, आपको एप्लीकेशन फीस पे नहीं करनी होगी। इसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर, तो ऑल इंडिया में आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे। लगभग कुछ मैंने आपको यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, इसके अलावा 39 एग्जामिनेशन सेंटर हैं ऑल इंडिया में। तो कुछ के नेम अभी आप देख रहे हैं, जैसे मध्य प्रदेश में भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर, उत्तर प्रदेश में लखनऊ, आगरा एंड चंडीगढ़, जयपुर, जोधपुर, कानपुर, मुंबई, गुवाहाटी, नागपुर, नासिक। इसके अलावा कुछ ही मैंने यहाँ पर आपको मेंशन किए हुए हैं। जैसा मैंने बताया आपको इसमें थर्टी नाइन एग्जामिनेशन सेंटर हैं दिल्ली एनसीआर बहुत से सेंटर हैं जो आपको मिल जाएंगे आपके स्टेट में। 39 टोटल एग्जामिनेशन सिटीज़ रखी गई हैं और इसमें भी आपको जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर भी आपको 3 ऑप्शंस दिए जाएंगे। आप 3 एग्जामिनेशन सेंटर फिल कर सकते हैं, जिसको भी आप फिल करना चाहें, जो भी आपको सूटेबल हो या जो आपके नज़दीकी हो। ओके, सो ये जो भी, अ, सारे पॉइंट्स थे मैंने आपके बेसिक पॉइंट्स आपके क्लियर कर दिए हैं। जैसे इसका डिटेल नोटिफिकेशन ऑफिशियल साइट पर आता है, ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होते हैं। मैं एक और डिटेल वीडियो अपलोड करूंगी। अगर आप चाहते हैं कि डिटेल वीडियो अपलोड करूं जिसमें आपके डिसिप्लिन्स कौन-कौन सी हैं, ट्रेड्स कौन-कौन से हैं, सारे आपको बताऊं, एग्जामिनेशन सेंटर साढ़े थर्टी नाइन जो एग्जामिनेशन सेंटर है सभी के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन आपको दूं, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you.